ट्राफिक पुलिस ने बेसाहरा पसुओं को बांधे रिफ्लेक्टर रात्री के समयन से होने वाले हाथसों में आई गी कमी सड़क पर घुमते बेसहारा पसुओं से आए दिन होने वाले सड़क हाथसों को रोकने के लिए धौलपुर सहर की ट्रैफिक पुलिस ने अभियान सुरू किया है ट्रैफिक पुलिस ने सड़क पर घूमने वाले बेसाहरा पसूँ पर रिफलेक्टर लगाने का कारेश शुरू कर दिया है सौंबार को ट्रैफिक इंचार्ज टीनू सोगरवाल के साथ ट्रैफिक में तैनात पुलिस कर्वियों ने बस स्टैंस अंतर रोड बाडी रोड और सेपो रोड पर बेसाहरा घूम रही गायों को रिफलेक्टर बांधे ट्रैफिक इंचार्ज ने बताए कि आए दिन अवारा पसू से रातरी के समय सड़क हाथसो के मामले सामने आ रहे हैं जिससे कभी पसुधन की हानी हो रही है तो कभी जन्धन की हानी तक हो जाती है इन बेसाहरा पसू से होने वाले हाथसो को लेकर ट्रैफिक पुलिश ने पसू के गले में रिफलेक्टर लगाने का भिहान सुरू किया है जिस रिफलेक्टर से आए दिन होने वाले हाथसो पर लगाम लगेगी ट्राफिक इंचार्ज ने बताये कि सड़क पर बैठने वाले बेसहरा पसूं की विवस्था करने के लिए नगर परिशद धौलपुर से भी पत्रचार किया है नगर परिश्रद वारा पस्वों के विवस्ता है कर दिये जाने के बाद सड़क पर घूमने वाले बेसहारा पस्वों से वाहन चालकों को निजात मिलेगी